जब भी आपके बच्चे बाहर का चाउमीन खाने का जिद करें तो आप उन्हें घर पे इस नाश्ते को बना के दे सकते हैं। ये नाश्ता खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी भी है, क्योंकि इस नाश्ते को मैंने गेहूं के आटा से बनाया है। तो चलिए देखते हैं इस नाश्ते को कैसे बनाया है मैंने। तो सबसे पहले दो कप आटा ले लेंगे। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और दो चम्मच तेल डालकर इसे कड़ा आटा लगा लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें इसका कड़ा आटा लगा लेना है। हमारा आटा लगकर तैयार है। तो अब हम एक कैंची लेंगे और कैंची की सहायता से इस तरह से हम काट लेंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। जब ये कट जाए पूरा तो हम उबलते हुए पानी में इसे पाँच मिनट के लिए उबाल लेंगे, जैसे कि हम बाहर से जब पास्ता या चाउमीन मंगाते हैं और उसे उबालते हैं, ठीक उसी तरह से हमें इसे उबाल लेना है। इस पास्ते को उबालते हुए हमें दस मिनट हो गया है, ये अच्छे से पक गए हैं। तो अब हमें इसे निकाल कर साइड में रख लेंगे। दोस्तों, ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी होता है, आप एक बार अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। अब हम उसी कढ़ाई में तीन चम्मच तेल डालेंगे और एक चम्मच के करीब मैंने लहसुन की इस तरह से काट लिया था, वो डाल दिया है। एक आधा चम्मच के करीब मैंने इसमें अदरक घिसा हुआ डाला है और एक प्याज को मैंने इस तरह से काट लिया था, वो भी डाल देंगे। और एक शिमला मिर्च को मैंने इस तरह से चौकोर में काटा है, उसे भी डालकर एक मिनट के लिए भूनेंगे। अब हम इसमें ग्रीन चिल्ली डाल देंगे और इसमें आधा चम्मच के करीब काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। अब हम इसे एक मिनट के लिए भूनेंगे। हमें इसका कच्चापन नहीं निकलने देना है, हमें इतना ही फ्राई करना है जिससे थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। अब हम इसमें एक चम्मच के करीब चिल्ली सॉस, एक चम्मच के करीब मैंने टोमेटो सॉस डाला है, इस तरह से मिला लेंगे। अब मैंने इसमें थोड़ा सा शेजवान चटनी मिलाया है, इससे यह रेसिपी और ही चटपटा बनकर तैयार होगा। अगर आपके पास है तो आप डालिए, नहीं है तो आप इसके बिना भी बना सकते हैं। अब मैंने इसमें अपना ये पास्ता डाल दिया है और थोड़ा सा नमक डाल दिया है, इसे अच्छे से मिला लेंगे। दोस्तों, मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करिएगा।
हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार है। आप अपने बच्चों को खिला सकते हैं बेफिक्र होकर। ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में कुछ इसी तरह का आसान और टेस्टी रेसिपी लेकर। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.